आज हम एक 2013 की हॉरर थ्रिलर फ़िल्म की व्याख्या करने जा रहे हैं, जिसे नर्स तीन दई कहा जाता है। फ़िल्म की शुरुआत में यह बताया जाता है कि पिछले पंद्रह वर्षों के दौरान एफबीआई ने दस्तावेज़ किया है कि किसी भी अन्य पेशे की तुलना में स्वास्थ्य सेवा के पेशे में अधिक अपराध हुए हैं। एबी नाम की एक महिला रसेल एक नाइट क्लब में जाता है और कहता है कि उसकी शक्ल खराब चरित्र वाली महिला की तरह लग सकती है। खतरनाक शिकारियों को लुभाने के लिए एक भेस है, जो विवाहित पुरुष झूठ बोलते हैं और निर्दोष महिलाओं को बिगाड़ते हैं। अगले दृश्य में फ्रेड नाम का एक आदमी एबी को बहुत आकर्षक पाता है, इसलिए वह अपनी शादी की अंगूठी उतार देता है और उसके पेय के लिए भुगतान करके उससे संपर्क करने का प्रयास करता है। लेकिन एबी अपनी जेब में पैसे वापस रखता है और अपनी शादी की अंगूठी निकाल लेता है। यह कहना कि अगर उसकी पत्नी को उसके चरित्र के बारे में पता चलता है तो उसे कैसा लगेगा। फिर दोनों को नाइट क्लब की छत पर देखा जाता है, जहां एबी उसे छेड़ता है और उसकी ऊरु धमनी के माध्यम से काटता है। वह उसे कुछ विकल्प देती है और कहती है कि वह अपनी जान बचाने के लिए सीढ़ियां चढ़ सकता है, लेकिन कुछ ही समय में वह अपनी जान गंवा देगा। वह उस आदमी को नाइट क्लब की छत से फेंक देती है। एबी सभी संतों के अस्पताल में एक भावुक समर्पित नर्स है। वह बताती है कि अस्पताल में सभी नर्सों को एक नया छात्र मिलता है, जो एक एबी का छात्र है, डैनी रोजर्स। डैनी के स्नातक समारोह में भाग लेती है, जहां डीआर रॉबर्ट मॉरिस अस्पताल में नई नर्सों का स्वागत करते हैं। समारोह के बाद डैनी ने अपनी मां और सौतेले पिता लैरी कुक से एबी का परिचय कराया। एबी भी डैनी के प्रेमी प्रेमी स्टीव से मिलता है, जो एक पैरामेडिक है। वह अस्पताल में एक आपातकालीन मामला लाता है और डैनी के साथ कुछ अच्छा समय बिताने का मौका मिलता है। वह फिर उसे अपने साथ रहने के लिए कहता है, लेकिन उसने स्टीव को उसके मना करने के पीछे के कारण के बारे में भ्रमित होने से मना कर दिया। रेजिना नाम की एक नर्स दिखाई देती है और नर्सिंग के अपने पहले सच्चे दिन पर चुपके से दोनों की मुलाकात को पकड़ लेती है। उसे डॉ द्वारा डांटा जाता है आपात स्थिति में तुरंत प्रतिक्रिया करने में असमर्थता के लिए मॉरिस। एबी स्थिति को घृणा की दृष्टि से देखती है, क्योंकि वह जानती है कि डॉ मॉरिस एक दुष्ट दिमाग वाला व्यक्ति है जिसे अस्पताल में नई नर्सों को फंसाने में मजा आता है। तब एबी बताती है कि वह उस स्थिति में डैनी को दिलासा देना चाहती थी, लेकिन उसने पाया कि वह खुद एबी के पास जाने के बजाय अपने प्रेमी को समर्थन के लिए बुलाती है।
वह खुश होती है जब उसे पता चलता है कि डनी के स्टीव को कॉल करने का अंत डनी के उसके साथ जाने से इनकार करने पर एक लड़ाई के कारण समाप्त हो गया है। तब वह एबी को समझाती है कि वह अपने सौतेले पिता पर उसे अपनी माँ के साथ अकेला छोड़ने पर भरोसा नहीं कर सकती। अगली बार जब डैनी और एबी एक नाइट क्लब में जा रहे हैं, डैनी ने देखा कि उसके पिता का अफेयर चल रहा है। वह उससे बात करती है, लेकिन वह किसी तरह स्थिति को नजरअंदाज करता है और अपनी प्रेमिका के साथ निकल जाता है। नाइट क्लब में एबी डैनी को शराब पीने के लिए मनाती है और एक अजनबी सहित उसके साथ अच्छा समय बिताती है। इस दौरान वह की तस्वीरें भी लेती है, उसके और उस लड़के के साथ नाइट क्लब में डनी। अगली सुबह जब डैनी बिस्तर में उसके बगल में एबी के साथ उठती है, वह कल रात जो हुआ उसे याद करने के लिए संघर्ष करती है। फिर एबी उसे एक कप कॉफ़ी पिलाती है और उसे बताती है कि उसने स्टीव को डैनी के फोन से मैसेज किया है और उसे पिछली रात के बारे में नहीं बताया है। उसने देखा कि डैनी को कल रात से कुछ भी याद नहीं है। वह उसे काम छोड़ने और उसके साथ दिन बिताने के लिए कहती है। लेकिन डैनी अपनी नौकरी को लेकर चिंतित है। एबी उससे नाराज हो गया और कहता है कि डैनी कल रात को सपने की तरह भूल सकता है, लेकिन जो हुआ उससे वह उसे दूर नहीं होने देगी। वह उन तस्वीरों को डाउनलोड करती है जो उसने पिछली रात से ली थी जब डैनी ने अपना अपार्टमेंट छोड़ दिया था। एबी रास्ते में अपने पड़ोसी जारेड से मिलती है, जो उसे बताता है कि उसे अकेले बाहर नहीं जाना चाहिए और उसे बचाने की पेशकश करता है। लेकिन एबी ने मना कर दिया तो वह एक मनोचिकित्सक के पास जाती है, जो लैरी को खोने का पता चलता है। वह लैरी को यह कहकर लुभाती है कि वह पुरुषों की आदी है और वह अपने जीवन में जो कुछ भी करती है, वह अपने पिता से मिली प्रेरणा के कारण होती है। जब वह छोटी थी तब उसके पास खुद का एक फ्लैशबैक है और उसकी माँ उसे उसके पिता के कार्यालय में ले गई। लैरी उसकी स्थिति को समझती है और उसे कुछ सेमिनारों में भाग लेने की सलाह देती है, जो उसे उसकी लत पर काबू पाने में मदद करेगी। डैनी अस्पताल में आता है, जहां उसे पता चलता है कि स्टीव ने उसके लिए फूल भेजे हैं। एबी उसे नोटिस करता है और गुस्से में लगता है क्योंकि वह उसके बारे में स्वामित्व रखती है। जबकि डैनी एक शॉवर लेता है, एबी बताता है कि डैनी इस बात से अनजान है कि एबी उस गतिविधि का हिस्सा रहा है जो हुआ था। नशे में होने के बाद वह बताती है कि वह डैनी और उसके शरीर के प्रति कितनी जुनूनी है। तब एबी निराश हो जाती है जब वह उन फूलों को देखती है जिन्हें स्टीव ने डैनी के लिए भेजा था।
इसलिए वह फूलदान तोड़ती है और बाद में डैनी से माफ़ी मांगते हुए टुकड़ों को इकट्ठा करती है। वह डैनी से कहती है कि उसे कभी भी स्टीव को अपने साथ रहने के लिए दबाव नहीं बनाने देना चाहिए, लेकिन डैनी ने घोषणा की कि उसने उसे कभी भी मजबूर नहीं किया है। एबी को बताती है कि स्टीव उसके लिए वहाँ गया है, जब वह अपने पिता की मृत्यु के बाद बिल्कुल अकेली थी, एबी भावुक हो गई और कहती है कि वह समझ सकती है कि डैनी अपनी माँ को लेरी से बचाना चाहता है, इसलिए वह उसे अपने अपार्टमेंट की एक अतिरिक्त चाबी देती है। उसे यह बताना कि वह जब चाहे डैनी के पास रह सकती है, आभारी है और उसे लगता है कि एबी उसके प्रति बहुत दयालु और मददगार है। अगले दृश्य में एबी लेरी के कार्यस्थल पर दिखाई देता है और उससे सवारी के लिए कहता है। वह उसे बताती है कि उसकी बुरी आदत उस पर फिर से हावी हो रही है। लेरी का कहना है कि उन्हें इस पर चर्चा करनी चाहिए और उसे एक गली में ले जाना चाहिए ताकि वह उसे अपने पसंदीदा ग्राहक को बुलाकर कुछ अच्छा समय दे सके। एबी उसे विकारोनियम ब्रोमाइड से पंगु बना देता है और उसे खत्म कर देता है। लेरी जैसे राक्षस का सफाया करने में खुशी महसूस करती है और इसे डैनी की माँ को धोखा देने का बदला मानती है। वह अपने अपार्टमेंट में पहुँचती है, जहाँ वह अपने सौतेले पिता की मृत्यु की खबर सुनकर शरण लेने आई है। जब एबी को पता चलता है कि उसने स्टीव के साथ रहने का फैसला किया है, वह निराश हो जाती है और कहती है कि उसे उसके साथ नहीं रहना चाहिए क्योंकि वह वही है जो डैनी को अच्छी तरह से समझती है। वह यह भी टिप्पणी करती है कि उसे उम्मीद है कि कार दुर्घटना में लैरी के पेट के नीचे का हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया था। डैनी को पता चलता है कि एबी कार दुर्घटना के बारे में जानता है, हालाँकि उसने उसे कभी नहीं बताया कि लैरी की मृत्यु कैसे हुई। वह अपना अपार्टमेंट छोड़ देती है और उससे फिर कभी नहीं मिलने का फैसला करती है। अगले दिन डैनी जासूस जॉन रोगन को एबी से बात करते हुए देखता है। फिर वह डैनी से कहता है कि अगर उसे अपने सौतेले पिता की दुर्घटना में किसी के शामिल होने का संदेह है तो उसे कॉल करें। बाद में एबी ने उसे बताया कि वह लेरी की मरीज थी, जो इस बात से हैरान थी कि एबी द्वारा मदद करने के बजाय मैंने उसे यह बताने से पहले क्यों नहीं बताया। डैनी वह अब उसे चोट पहुंचाएगी। आगे हम देखते हैं कि एबी डैनी को नाइट क्लब में घूमने वाली रात की कुछ तस्वीरें भेजता है। एबी की मुलाकात नए मानव संसाधन कर्मचारी रेचेल से होती है, एडम्स जो कहते हैं कि एबी एक लड़की सारा जैसा दिखता है, जो अगले दरवाजे पर रहती थी और उसे एक मानसिक संस्थान में भेज दिया गया था।
बाद में राहिल स्पॉट डीआर मॉरिस अपने कार्यालय में एक युवा नर्स के साथ अच्छा समय बिता रहे हैं। मुलाकात एबी से होती है, जो उसे ड्रिंक्स के लिए बाहर आमंत्रित करती है। डैनी स्टीव के साथ चलती है, जहां उसे एबी से उसकी आपत्तिजनक तस्वीरों का मेल मिलता है। बाद में उस रात स्टीव द्वारा अपने काम पर जाने के बाद एबी ने डैनी को स्काइप के माध्यम से फोन किया। राहिल मिलती है, जिसे पीछे से एबी द्वारा किसी रसायन का इंजेक्शन लगाया जा रहा है। डैनी राहिल को पीछे देखने और खुद को बचाने के लिए कहने की कोशिश करता है, लेकिन एबी समाप्त हो जाता है। कॉल के ठीक बाद डैनी पुलिस को सूचित करता है और अगले दिन एबी जासूस रोगन को यह कहकर मना लेता है कि डैनी मानसिक रूप से बीमार है और उसके प्रति आसक्त है। उसके बाद जासूस रोगन डैनी से बात करता है और उसे एबी से दूर रहने के लिए कहता है क्योंकि वह जानता है कि वह उसके प्रति आसक्त है। वह उसे बताता है कि रेचल नशे में होने के कारण केवल एबी के अपार्टमेंट में बाहर निकली थी। वह एबी के साथ उसकी आपत्तिजनक तस्वीरें भी दिखाता है, जो स्टीव को गुस्सा दिलाता है। डैनी ने समझाने की कोशिश की कि उस रात एबी ने उसे बेहोश कर दिया और उसे पता चला कि एक रक्त परीक्षण रिपोर्ट के माध्यम से रोगन उसे बताता है कि उसके सौतेले पिता को सामान्य संज्ञाहरण का इंजेक्शन लगाकर समाप्त कर दिया गया था, जिस दिन डैनी ने अस्पताल में इस्तेमाल किया था, जिस दिन वह मर गया था। यह दर्शाता है कि उसने लेरी को समाप्त कर दिया होगा। फिर स्टीव और डैनी एक तर्क में पड़ जाते हैं, जिसके परिणामस्वरूप स्टीव गुस्से में चले जाते हैं। अगले दृश्य में एबी ने रेचल को खत्म कर दिया, जो अपने लैपटॉप पर सारा प्राइस की तस्वीरें खोजने वाली थी। डेनी उस मानसिक संस्थान में जाती है जिसे राहेल ने संदर्भित किया था, जहां उसे सारा की कीमत के बारे में पता चलता है कि एक छोटी लड़की जिसने अपने पिता को खत्म कर दिया था। डॉ रॉबर्ट प्राइस जब वह केवल आठ साल की थी, यह जानने के बाद कि उसका एक नर्स के साथ अफेयर चल रहा है और उसे उसकी मां को पीटते हुए देख रहा है। डैनी को पता चलता है कि सारा को अबीगैली नाम की संस्था में एक नर्स ने लिया था। रसेल उसे तब पता चलता है कि एबी वास्तव में सारा मूल्य है और उसने अपने कार्यवाहक डॉ का नाम लिया है। मॉरिस एबी से उन शिकायतों के बारे में बात करता है जो उसे उससे संबंधित युवा नर्सों से मिली है।
वह किसी तरह उसे निजी तौर पर उससे मिलने के लिए मनाती है और बाद में उसे खत्म कर देती है। अंततः डैनी ने नर्स रेजना को राहेल का नंबर पाने के लिए कॉल किया और फिर उसे अपनी कार की डिक्की में अपना फोन मिला। वह फिर एबी को बुलाती है, जो जासूस रोगन के साथ बिस्तर पर है। वह डैनी से कहती है कि वह स्टीव को उसी तरह खत्म कर देगी जैसे उसने रैचेल के साथ किया था। डैनी जासूस रोगन के लिए एक ध्वनि मेल छोड़ता है और कहता है कि उसे उस पर विश्वास करने की जरूरत है कि एबी सारा मूल्य है और एक मानसिक संस्थान में है। उसके बाद वह स्टीव को एबी से बचाने के लिए अस्पताल जाती है, जो डैनी के साथ लड़ाई में पड़ जाता है और स्टाफ के एक जोड़े को बाहर निकाल देता है। डैनी उसकी पिटाई करता है और एबी प्रतीत होता है कि स्टीव शो से बाहर है और डैनी उसे एबी की वास्तविकता समझाने की कोशिश करता है। लेकिन तभी उसे पता चलता है कि गुजरा हुआ एबी गायब हो गया है। अगले दृश्य में स्टीव और डैनी एबी को एक वार्ड में ले जाते हैं, जहां वह कुछ रोगियों को खत्म करती है। फिर वह एक स्ट्रेचर पर लेट जाती है और बेहोश होने का नाटक करती है, लेकिन फिर स्टीव पर हमला करती है और वार्ड से बाहर निकल जाती है। तभी वह अस्पताल में एक डॉक्टर के पास जाती है और मदद के लिए रोती है, यह दिखावा करती है कि उसकी हालत गंभीर है। जब उसे स्ट्रेचर पर ले जाया जाता है तो वह अचानक बच जाती है और फिर घर चली जाती है, जहां उसका सामना जासूस रोगन से होता है, जो उसे गिरफ्तार करने की कोशिश करता है। तभी वह देखती है कि उसका पड़ोसी जारेड स्थिति को देख रहा है, इसलिए वह दिखावा करती है। वह रोगन एक चोर है जो उसे लूटने की कोशिश कर रहा है। फिर वह बाहर आता है और सिर पर बैट फिनिशिंग के साथ रोगन को मारता है। उसे तुरंत वह यह जानकर भयभीत है कि रोगन एक पुलिस वाला है, लेकिन एबी किसी तरह उसे शरीर छिपाने के लिए मना लेता है, यह कहते हुए कि उसके पास कोई अन्य विकल्प नहीं है और रोगन एक भ्रष्ट पुलिस वाला था जिसे यह महसूस हो रहा था कि पुलिस नहीं बख्शेगी। उसे जारेड करता है जैसा कि एबी उसे बताता है। फिर एबी बताता है कि उसने उस शहर में जो करना चाहती थी वह काफी किया है। अंतिम दृश्य में एबी लेता है। मानव संसाधन कर्मचारी राहेल की पहचान एडमसन अपनी नई नौकरी शुरू करने के लिए एक नए शहर के एक नए अस्पताल में दिखाई देता है और फिल्म यहाँ समाप्त होती है। दोस्तों, देखने के लिए धन्यवाद।